Welcome to biology pathshala. मेरे प्यारे बच्चों, today's class is dedicated a NEET aspirant और आज हम बात करेंगे यूनिट नंबर सेकंड की। तो यूनिट नंबर सेकंड अभी चल रहा है फर्स्ट ईयर का सिलेबस, ठीक, नीट का चल रहा है, जानते हैं सब लोग किसके लिए चल रहा है, बायोलॉजी के लिए चल रहा है, ठीक। बायोलॉजी में क्या आएगा, जूलॉजी और बॉटनी दोनों आता है, ठीक है, जूलॉजी और बॉटनी दोनों आता है। देखिए ये बॉटनी की जैसे बुक रखी हुई है और ऐसे जूलॉजी की कई सारी बुक्स रखी हुई है। तो यही है नीट के लिए कई सारी स्टडी करने के लिए बुक्स। तो जूलॉजी और बॉटनी दोनों आता है, ठीक, कंबाइंड बायोलॉजी होता है। सेकंड यूनिट की बात करें तो उसका नाम होता है structural unit of cell in plant and animal, ठीक। तो ये आपकी यूनिट का नाम है। क्या नाम है बच्चों? Structural unit of cell in plant and animal, या इसको सेलुलर ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन एक उसका दूसरा नाम भी होता है, कभी कभी दूसरी बुक में ऐसे भी मिल सकता है। सेलुलर ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन जो फॉरेन की होती हैं इन ऑर्गेनिज्म, इन ऑर्गेनिज्म। तो घबराने की बात नहीं है, चिंता नहीं करना है आप लोगों को। अब समझना कि स्ट्रक्चरल यूनिट ऑफ ऑर्गेनाइजेशन का मीन क्या होता है, तभी तो आप उस यूनिट की स्टडी कर पाओगे, है कि नहीं। तो चलिए समझते हैं। देखिए किसी भी एनिमल के स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें, एनिमल की बात करें या हम प्लांट की बात करें, ठीक, तो इनमें कॉमन क्या होता है कि सबसे पहला जो इसमें सेल होता है, और इस सेल से अगर मैं बात करूं तो टिश्यू बनता है कि नहीं, और टिश्यू से बनती है ऑर्गन, ऑर्गन से क्या बनेगा, ऑर्गन सिस्टम, है कि नहीं। और ऑर्गन सिस्टम से मेरे प्यारे बच्चों मैं ये कहूं कि पूरी बॉडी का निर्माण होता है, ठीक है, बॉडी का निर्माण होता है। तो पहले सेल बनेगी, सेल से टिश्यू बनेगा, ऑर्गन बनेगा, ऑर्गन सिस्टम बनेगा, फिर एक बॉडी का फॉर्मेशन होता है, है कि नहीं। सो आपको ये सेल, सेल के organelles, tissue, animal tissue, plant tissue, एनिमल में पाए जाने वाले ऑर्गन उसकी फिजियोलॉजी, प्लांट से पाए जाने वाले ऑर्गन उसकी फिजियोलॉजी, सिस्टम की फिजियोलॉजी और बॉडी की फिजियोलॉजी एनिमल और प्लांट में कंपैरेटिव रूप से पढ़ना है। कंपैरेटिव रूप से पढ़ना है। क्या पढ़ना है बेटा? कंपैरेटिव रूप से पढ़ना है भाई, तभी तो जान पाओगे कि क्या मतलब होता है। तो सबसे पहले हम सेल के बारे में पढ़ते हैं, सेल के डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनल्स के बारे में पढ़ते हैं, ठीक ठीक है, ऑर्गेनल्स के बारे में पढ़ते हैं, टिश्यू के बारे में पढ़ते हैं, टिश्यू में डिफरेंट टाइप के टिश्यूज जो होते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे, ऑर्गन इनसे मिलकर क्या बने होते हैं वो पढ़ेंगे, ऑर्गन सिस्टम क्या होते हैं या इसे सिस्टम भी बोलते हैं, वो क्या होते हैं एनिमल प्लांट्स में, ये पढ़ेंगे। फिर बॉडी की बात करेंगे, ठीक। और हम लोग पूरा मतलब इसका सीक्वेंस लेकर के चलते हैं। सो आई होप आज की पाठशाला आपको समझ में आई हो। जो मैं सिर्फ इतना बताना चाहती हूँ कि आपको पढ़ना क्या है, फिर हम लोग सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन या structural unit of the cell in a plant and animals में हम लोग एमसीक्यू सीरीज की डेप्थ में बात करेंगे। सो आई होप कि आज की पाठशाला आपको समझ में आई हो। मेरे प्यारे बच्चों, अगर आज की पाठशाला आपको समझ में आई हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। Thanks to all student to watch my pathshala. Thanks again.